Friends, welcome to knowledge update. Friends, जैसा कि हमने देखा कि SSC CGL का जो नोटिफिकेशन है वो आ चुका है और हमें अपनी प्रिपरेशन में और ज़्यादा से अच्छे से लग लग जाना चाहिए। तो आप अपनी प्रिपरेशन कर रहे होंगे, आपकी प्रिपरेशन की हेल्प करने के लिए मैंने क्या किया है, जितने पिछले साल मतलब 2016 के जितने भी CGL के क्वेश्चन gs के हैं मैं आपको यहाँ पर प्रोवाइड करने जा रहा हूँ। तो ये मेरा फर्स्ट फर्स्ट पेपर है जो मैं यहाँ पे आपके सामने लाया हूँ। तो आइए स्टार्ट करते हैं हम लोग इसमें। तो इसमें हमारे सबसे पहला जो क्वेश्चन है वो है कि trickle down theory ignores the impact of economic growth on, किस पे ये क्या करता है? टपकन सिद्धांत निम्नलिखित में से किस पर आर्थिक वृद्धि का प्रभाव को नजरअंदाज करता है? तो इसमें ऑप्शन है हमारा इन्वेस्टमेंट, निवेश, सेविंग, बचत, इनकम, डिस्ट्रीब्यूशन, आय वितरण या कंजम्पशन। तो इसमें जो हमारा आंसर है वो हमारा है यहाँ पे इनकम। फिर आते हैं दूसरे क्वेश्चन पे। दूसरा क्वेश्चन है the controller and auditor general of India does not audit the receipt and the expenditure of. Bharat के नियंत्रक महालेखक परीक्षा निम्नलिखित में से किसकी प्राप्ति और व्यय का लेखा परीक्षा नहीं करते? तो यहाँ पे है central government, local bodies, state government and government companies. तो इसका जो आंसर है वो है लोकल बॉडीज पे। फिर जो हमारा अगला क्वेश्चन है यहाँ पे है कि काकोरी षड्यंत्र मामला किस वर्ष में हुआ था? In which year did the Kakori conspiracy case taken place? यहाँ 1925, 1924, 1926 एंड 1927। तो जो इसका बेस्ट आंसर है वो है हमारा ए, 1925। तो इसके बारे में आपको डिटेल से बताता हूँ। 9 अगस्त 1925 को जब रेलगाड़ी से सरकारी खजाना सहारनपुर से लखनऊ की ओर जा रहा था तो इसे काकोरी नामक स्टेशन पर लूट लिया गया था, इसलिए इसका नाम काकोरी कांड पड़ा या षड्यंत्र पड़ा। फिर यहाँ हम आते हैं हमारे चौथे क्वेश्चन पे। चौथा क्वेश्चन हमारा, ताजमहल को संगमरमर में स्वप्न, a dream in the marble कहा जाता है, किस स्मारक को पत्थर में स्वप्न कहा जाता है? तो, इसका इंग्लिश है the Taj Mahal is called a dream in marble, which monument is called a dream in stone. तो इसका जो ऑप्शन है the Taj Mahal, the Panch Mahal, the Red Fort, the Baha'i Mandir. तो इसका जो बेस्ट आंसर है वो आपका है फोर्थ का बी। ठीक है, आगे देखते हैं। Sex ratio, sex ratio in India is measured as, Bharat में लिंग अनुपात की गणना कैसे की जाती है? पहला option number of male per thousand of female, प्रति हजार स्त्रियों पर पुरुषों की संख्या, number of females per thousand males, प्रति हजार पुरुषों पर स्त्रियों की संख्या per hundred females, number of females per hundred males. इसका जो बेस्ट आंसर है वो है आपका बी। फिर हम आते हैं अब लास्ट सिक्स में, compensation cell are unique to.
सहचर कोशिकाएं निम्नलिखित में से सिर्फ किसमें है? ठीक है, बायोफाइट, बायोफाइट में या टेरिफाइट्स में या एंजियोस्पर्म में या जिम्नोस्पर्म में। इसमें हम देखते हैं, इसमें हमारा जो ऑप्शन है, इसमें जो आंसर इसका है वो है आपका बेस्ट बी। इसमें क्या है, बायोफ्रा-, बायोफाइट संवहन ऊतक अर्थात जाइलेम एवं फ्लोएम का पूर्णतः अभाव होता है। जिम्नोस्पर्म का भोजन के रूप में साइकस के तनों में पे-, तनों में पेड़ निकालकर खाने वाला साबूदाना बनाया जाता है, इसलिए साइकस को सागो पाम भी कहते हैं। फिर हम देखते हैं अपने अगले क्वेश्चन की तरफ। जो अगला क्वेश्चन है हमारा, in which, in which of the following is an insulator. इसमें से कौन सा इंसुलेटर है? कॉपर, वुड, मरकरी, एल्युमिनियम। तो इसमें हम देख रहे हैं कि इंसुलेटर पूछ रहा है, तो इसमें हम देख रहे हैं कि हमारा वुड होता है। फिर देखते हैं अगला question, bubble of air rise up through the liquids due to, किस कारण से वायु के बुलबुले तरल पदार्थ में उठते हैं? पृष्ठ तनाव, सरफेस टेंशन एंड एडहेरेंस, पृष्ठ तनाव और आसंजन, विस्कोसिटी एंड बायोन्सी, या air current over the liquid and the buoyancy, या अपथ्रस्ट एंड सरफेस टेंशन। इसमें है आपका ऑप्शन। तो इसमें जो बेस्ट आंसर है वो हमारा है कौन सा? बी। क्या होती है? श्यानता और उत्प्लवन, मतलब विस्कोसिटी एंड बायोन्सी। तो अगला क्वेश्चन हम देखते हैं, जियोलाइट क्या है? हाइड्रेट फेरिक ऑक्साइड, या है हाइड्रेट सोडियम एल्युमिनियम सिलिकेट, या sodium hexammate and phosphate, sodium tetraborate. तो इसका जो आंसर है वो है हमारा बी। यहाँ पे zeolite hydrate sodium aluminium silicate होता है और इसका प्रयोग जल को आप इसको, जल को मृदु बना सकते हैं। मृदु मतलब क्या, हार्ड वाटर होता है, हम इसको सॉफ्ट वाटर में चेंज कर, कर, चेंज कर सकते हैं। फिर जो हमारा अगला क्वेश्चन है, अगला question, the boiling point of liquid vary as, किस कारण से तरल पदार्थों के क्वथनांक मतलब बॉइलिंग पॉइंट में भिन्नता होती है? दाब में भिन्नता मतलब प्रेशर वेरीज करे, या टेम्परेचर वेरीज करे, या वॉल्यूम मतलब आयतन में, आप आयतन वेरी, वेरीज करे, डेंसिटी वेरीज करे, या घनत्व में भिन्नता। तो इसका जो बेस्ट आंसर है वो है हमारा प्रेशर। दाब में भिन्नता के कारण से ही तरल पदार्थों में क्वथनांक क्या होती है, भिन्नता आती है। फिर जैसे जो माउंटेनियर्स होते हैं वो अगर माउंटेन पे जब चढ़ते हैं तो वहां पे भी क्या होता है, प्रेशर कम होता है। देखते हैं विश्व में प्रदूषण का सबसे बड़ा स्रोत कौन सा है? The largest source of pollution in the world is, क्या हो सकता है यहाँ पे? हैबिसाइड्स एंड द इंसेक्टिसाइड, शाकनाशी और कीटनाशी, या ऑटोमोबाइल एग्जॉस्ट, यहाँ पे ऑटोमोबाइल से निकलने वाला धुआं, या सीवेज एंड द गार्बेज, कूड़ा और कचरा, या इंडस्ट्रियल इफ्लुएंस, औद्योगिक बहिस्राव। तो जो इसका हमारा बेस्ट आंसर है वो क्या है, औद्योगिक बहिस्राव, बहिस्राव, क्योंकि इससे इतना ज्यादा पोल्यूशन निकल, पोल्यूटेड मटेरियल्स निकलते हैं कि सबसे ज़्यादा क्या होता है, यही क्या करता है, पोल्यूट करता है। और इसके निकलने वाले जो धुएं हैं वो आप धुएं हैं जो एयर पोल्यूशन फैलाते हैं। अगर जो इससे पानी निकलते हैं डायरेक्ट नदियों में मिलते हैं तो उससे क्या होता है, वाटर पोल्यूशन होता है। मशीनें अगर तेज़ी से चलती हैं, आवाज़ होती है तो क्या होता है, साउंड पोल्यूशन होता है। इस तरह से औद्योगिक बहिस्राव क्या होता है, ज़्यादा पोल्यूटेड करता है। फिर among the following state the literacy rate is highest in, literacy rate कहाँ, लिटरेसी रेट कहाँ पे ज़्यादा है, उड़ीसा, पंजाब, महाराष्ट्र या मिजोरम में। तो इसका जो हमारा आंसर है वो है मिजोरम। तो मिजोरम में है, इसमें क्या है अगर हम देखें तो केरल का सबसे ज़्यादा है 94%, मिजोरम का जो है उसके बाद केरल के बाद 91.3%, और फिर इसके बाद फ्रेंड्स आता है गोवा, गोवा है तीसरे स्थान पे 88.7 के साथ, एंड त्रिपुरा है 87.2%, फिर उसके बाद है हिमाचल प्रदेश 82.8%। फिर हम आते हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन की। हमारा अगला क्वेश्चन है the minimum number of member that must be present in the present to hold the meeting of the Lok Sabha is. Lok Sabha की बैठक आयोजित करने के लिए न्यूनतम कितनी संख्या में सदस्य उपस्थित होना चाहिए? तो इसमें है one fourth of the total membership, कुल सदस्य का एक चौथाई, one tenth of the total membership, कुल सदस्य का दसवां भाग, या fifty percent strength of the Lok Sabha, Lok Sabha का पचास परसेंट संख्या मतलब आधा, या एटलीस्ट हंड्रेड मेंबर, न्यूनतम सौ सदस्य। तो इसमें क्या है, हम जानते हैं इसके लिए कि इसका जो आंसर वो बी है, one tenth of the total membership में क्या होना चाहिए, लोग उसमें जो लोकसभा के सदस्य हैं उनको प्रेजेंट होना चाहिए। तो आइए अगले क्वेश्चन की तरफ हम चलते हैं। हमारा अगला क्वेश्चन है India's population growth is characterised by, Bharat में जनसंख्या वृद्धि की क्या विशेषता है? An increase in rate of death, मृत्यु दर में वृद्धि, an increase in the ratio of females, महिलाओं के अनुपात में वृद्धि, an increase in the birth rate and the decline death rate, जन्म दर में वृद्धि किंतु मृत्यु दर में कमी, increasing number of old people, वृद्ध व्यक्तियों की बढ़ती संख्या। तो इसमें जो हमारा बेस्ट आंसर है वो हमारा है सी, कि इसमें हम क्या करें, अपने जो रेट है जन्म दर में वृद्धि कर लें, लेकिन मृत्यु दर में मरने की उसमें कमी में, मरने की जो रेट है उसमें हम क्या कर दें, कमी कर दें। हमारा अगला क्वेश्चन है what will you call a system of taxation taxation under which the poorest poorer section are taxed at higher rate than the richer section. आप ऐसी कर प्रणाली को क्या कहेंगे जिसमें निर्धन वर्ग पर धनी वर्ग की अपेक्षा अधिक कर लगाया जाता है? तो हमारा ऑप्शन है पहला प्रगामी कर, प्रोग्रेसिव टैक्स, या प्रोपोर्शनल टैक्स, अनुपातित कर, या रिग्रेसिव टैक्स, पश्चगामी कर, या डिग्रेसिव टैक्स, अवक्रमिक कर।
तो इसमें जो हमारा आंसर है वो कौन सा होता है इसमें? रिग्रेसिव टैक्स में। रिग्रेसिव टैक्स में क्या होता है फ्रेंड्स, एक अनुपातित इसमें पश्चिमागामी कर प्रणाली जिसमें निर्धन वर्ग पर धनी की अपेक्षा अधिक कर लगाया जाता है। और इसके बाद जो अनुपातित कर एक आयकर प्रणाली जहां कर का एक ही प्रतिशत सभी करदाताओं से लगाया जाता है। एक अनुपातित कर कम, मध्यम और उच्च आय वाले करदाताओं में एक ही कर पर लागू होती है। अवक्रमिक कर क्या होता है? अवक्रमिक कर की वह दर जो आ, जब राशि पर कर लगाया जाता है बढ़ती जाती है या घटती जाती है। इसका जो अगला है क्वेश्चन इसमें हम देखते हैं, the most important function of an interest group is to, किसी हितबद्ध गुट का सबसे महत्वपूर्ण क्या होता है? फॉर्म द गवर्नमेंट, सरकार बनाना, alter government policies to its liking, अपनी पसंद के अनुसार सरकारी नीतियों में परिवर्तन करना, या बिल्ड अप पब्लिक ओपिनियन, जनमत बनाना, या कॉन्टेस्ट इलेक्शन, चुनाव लड़ना। तो इसका जो बेस्ट आंसर है वो हमारा बी है। अगर मान लीजिए किस हितबद्ध गुट होगा, मतलब कि आपका इंटरेस्ट ग्रुप होगा, तो वो क्या करे, अपने हित में ही क्या करेगा, वो वर्क करेगा, इसलिए हमारा आंसर क्या होगा, ये होगा। ठीक है, आइए फिर नेक्स्ट क्वेश्चन तरफ चलते हैं। Which among the following is not correctly paired? Shivaji Afzal Khan and Noorjahan Mahaba Khan, Akbar Rana Pratap, Babur Bairam Khan. तो इसमें हम देखते हैं जो हमारा इसका आंसर है डी। 1529 में बाबर ने अफगानों को हराया था और यहाँ पे दिया बैरम खान। ठीक है, तो इसलिए हमारा क्या है आंसर डी सही है। हम आते हैं अगले क्वेश्चन तरफ। Which of the following desert is rich in gold reservoir? निम्नलिखित में से किस रेगिस्तान में अत्यधिक मात्रा में स्वर्ण भंडार पाया जाता है? अरेबियन, थार, मंगोलिया, अटाकामा। तो इसका जो बेस्ट आंसर है वो है डी, अटाकामा। अटाकामा कहाँ है? अटाकामा रेगिस्तान एडीज पर्वत के पश्चिम प्रशांत तट पर देश के 1000 किलोमीटर की पटरी को कवर करता है। दक्षिण अमेरिका अमेरिका का पठार है जहाँ पे ज्यादा से ज्यादा वहाँ पे सोना मिलता है। फिर आते अगला अगला क्वेश्चन हमारा है, अश्रुग्रंथि कहाँ स्थित होती है? Lacrimal gland are situated in the palm मतलब हथेलियों में, या बुकल कैविटी मुख मुख गुहिका में, या आई ऑर्बिट नेत्र गुहिका में, स्टमक मतलब पेट में। तो इसका जो बेस्ट आंसर है वो है हमारा कहाँ से, आई आई ऑर्बिट। अब जानते हैं कि अगर अश्रु ग्रंथि मतलब अश्रु मतलब होता है आंसू, आंसू कहाँ से निकलते हैं, आंख से, तो ये ग्रंथि भी कहाँ होगी, आंख में ही होगी। The most extensive use of the molasses molasses after fermentation is for producing. किण्वन के पश्चात सबसे व्यापक रूप में मोलासे मोलासेस का प्रयोग निम्नलिखित में से क्या तैयार करने के लिए किया जाता है? Methanol, sugar, ethanol, sugar cane. इसका जो बेस्ट आंसर है वो हमारा है सी।
हम इससे क्या बनाते हैं? शराब बनाते हैं, एथेनॉल बनाते हैं। फिर आते हैं अगले क्वेश्चन तरफ। Acid rain is cause due to the pollution of the atmosphere by, अम्ल वर्षा निम्नलिखित में से किसके द्वारा हुए प्रदूषण से होती है? Oxide of nitrogen and sulphur, oxide of nitrogen and phosphorus, oxide of carbon and nitrogen, oxide of nitrogen and methane. तो इसका जो हमारा बेस्ट आंसर है वो है हमारा ए। वो ऑक्साइड्स होते हैं किसके? Oxide of nitrogen and sulphur के होते हैं। और इसमें क्या होता है कि जब गर्मी ज़्यादा पड़ती है और बारिश होती है तो ये क्या होते हैं, इसमें जो गैसेस होते हैं इसके ऑक्साइड होते हैं और पानी के साथ मिलके क्या बनाते हैं, एसिड बना लेते हैं। और जब इनकी रेन होती है तो उसी को हम लोग क्या बोलते हैं, एसिड रेन। जब इससे कोई भी व्यक्ति अगर भीगता है तो उसके जो शरीर होते हैं उस पर छाले टाइप के पड़ जाते हैं। आइए आगे देखते हैं हम लोग। सियाचिन ग्लेशियर को लेकर किन देशों के बीच विवाद है? India and China, India and Afghanistan, India and Pakistan, India and Nepal. तो इसका जो बेस्ट आंसर है वो है हमारा सी, इसमें इंडिया एंड पाकिस्तान में। फिर हम देखते हैं अगला question, who wrote the famous line a thing of beauty is a joy forever? यह प्रसिद्ध युक्ति किसने लिखी लिखी है? A thing of beauty is a joy forever. John Keats ने लिखा है, या वी एस नाइपॉल ने लिखा है, या सर रिचर्ड बर्टन ने लिखा है, या लैरी कलिंस ने लिखा है। तो इसका जो बेस्ट आंसर है वो है हमारा ए। फिर देखते हैं अगला क्वेश्चन, किस भारतीय राज्य की प्रथम महिला राज्यपाल कौन थी? Who was the first lady government of an Indian state? Shrimati Sucheta Kripalani और मिस पद्मजा पद्मजा नायडू, मिसेस तारकेश्वरी सिन्हा या मिसेस सरोजनी नायडू। तो इसका जो हमारा बेस्ट आंसर है वो है मिसेस सरोजनी नायडू। भारतीय राज्य की प्रथम महिला राज्यपाल श्रीमती सरोजिनी नायडू थी। भारतीय राज्य को राज्य की प्रथम महिला मुख्यमंत्री श्रीमती सुचेता कृपलानी थी और मिस पद्मजा नायडू अपनी अपनी मां सरोजिनी नायडू की तरह राष्ट्र के लिए खुद को समर्पित 1956 और 1987 के बीच पश्चिम बंगाल के भारतीय राज्य की राज्यपाल थी। फिर हम आगे देखते हैं, which of the following is an application protocol? निम्नलिखित में से कौन सा एक एप्लीकेशन प्रोटोकॉल है? H T T P, H T T P full form होता है hyper text transfer protocol, T C P यहाँ पे है and I P and U D P। तो इसका जो बेस्ट आंसर है वो है हमारा ए, H T T P। I P का फुल फॉर्म होता है इंटरनेट प्रोटोकॉल, टीसीपी का फुल फॉर्म होता है transmission control protocol and UDP का फुल फॉर्म होता है यूजर डेटाग्राम प्रोटोकॉल। तो फ्रेंड्स ये सब मैंने आपको 25 क्वेश्चन दिए। इसमें 25 क्वेश्चन में पिछले साल के इस ए, पहले शिफ्ट के क्वेश्चन है, मतलब इसमें मैंने, मैंने डेट और डेट लिख रखा है। तो आगे के पेपर्स भी मैं आपको देता रहूंगा। आप प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करिए, लाइक करिए, अपने फ्रेंड्स के बीच इसको शेयर कीजिए और अपने मार्क्स ज़्यादा से ज़्यादा गेन करिए इस नॉलेज के थ्रू और अपने नॉलेज को अपडेट करिए। Thank you for watching.